Hello friends, welcome to my channel. तो फिर आज की एक अमेजिंग सी रेसिपी शुरू करते हैं। होप आपको पसंद आएगी। मैंने एक सिक्स इंच के बेकिंग मोल्ड में अपने स्पॉन्ज को बेक कर लिया है और फिर मैंने उसको नाइफ़ की सहायता से उसको चारों तरफ़ से रिमूव कर दिया है। फिर मैंने चिल्ड व्हिपिंग क्रीम ली, उसको अच्छे से विप कर लिया है स्टिफ पिक आने तक। फिर मैंने स्पॉन्ज को लेकर उसको नाइफ़ की सहायता से तीन इक्वल पार्ट में कट कर लिया है। याद रखिए दोस्तों, आपको जो ये स्पॉन्ज लेना है वो ठंडा होना चाहिए। यदि आप गर्म लेंगे तो जो व्हिपिंग क्रीम है पूरी की पूरी मेल्ट हो जाएगी और आपकी फिनिशिंग अच्छी नहीं हो पाएगी। फिर उसको केक की जो लेयर्स थी वो साइड में रख देंगे और जो व्हिपिंग क्रीम थी केक पे लगा लेंगे और लास्ट लास्ट लेयर को अच्छे से उस पर चिपका देंगे और फिर शुगर सिरप इस पर अच्छे से स्प्रेड कर लेंगे। शुगर सिरप बनाने के लिए दोस्तों आपको चीनी, पानी और पाइनएप्पल क्रश लेकर अच्छे से मिला लेना है। आपका शुगर सिरप तैयार है। उसके बाद वापस से व्हिपिंग क्रीम लेंगे, उसको चारों तरफ़ फैला लेंगे। आप ये काम पाइपिंग बैग से भी कर सकते हैं और आपको अच्छा लगता है तो आप स्पैचुला भी कर, से भी कर सकते हैं, ये सिर्फ आपके ऊपर है। उसके बाद मैंने वापस से पाइनएप्पल क्रश लिया है, उसको चारों तरफ अच्छे से फैला लेंगे स्पैचुला की हेल्प से। फिर मैंने इसकी सेकंड लेयर रख दी है, उसको भी अच्छे से शुगर सिरप से सोक कर दिया है। शुगर सिरप का टेस्ट बहुत अच्छा आता है, मेरे कस्टमर का रिव्यूज़ बहुत अच्छे आते हैं, उनको बहुत पसंद है, क्योंकि जो ये शुगर सिरप है उस वो एक फ्रिज में जाने के बाद ठंडा होने के बाद ग्लूकोज का काम करता है और केक के टेस्ट को दुगुना कर देता है। फिर उसके बाद हम इस पर भी क्रश फैला लेंगे अच्छे से कोनों कोनों तक, ताकि इसका जो टेस्ट है वो हर एक बाइट में आना चाहिए फ्रेंड्स। फिर उसके बाद मैंने इसकी जो केक की लास्ट लेयर थी उसको इस पर प्लेस कर दिया और उसको हाथों से अच्छे से प्रेस कर दिया है ताकि वो नीचे अच्छे से चिपक जाए। फिर इसको भी मैंने शुगर सिरप से सोक कर दिया है और फिर अब हम इसकी करेंगे फाइनल क्रम कोटिंग। क्रम कोटिंग करना बहुत ज़रूरी है दोस्तों, ताकि जो ब्रेड के छोटे छोटे पार्टिकल दिख रहे हैं आपको अगल बगल, वो इस पर ही स्टिक हो जाएँगे और उसको टेन मिनट्स के लिए हम फ्रिज में रख देंगे ताकि हमें फाइनल फिनिशिंग में प्रॉब्लम ना आए। फिर मैंने पाइपिंग बैग में पिंक, वाइट और पर्पल कलर की क्रीम को फिल कर लिया है। फिर हम केक बोर्ड पे पर्पल कलर की क्रीम लगाएँगे, फिर हम पिंक कलर की क्रीम लगाएँगे और लास्टली हम वाइट कलर की क्रीम लगाएँगे। मेरे थीम के अकॉर्डिंग यही था, आप चाहें तो आपके आपके अकॉर्डिंग कोई सा भी कलर यूज़ कर सकते हैं, ये आपके ऊपर है। फिर स्पैचुला की हेल्प से उसको अच्छे से चारों तरफ स्प्रेड कर लेंगे। और ये जो भी छोटे छोटे एयर पॉकेट, छोटे छोटे बबल्स या छोटे छोटे गड्ढे होते हैं ना फ्रेंड्स, इनको हम स्पैचुला की हेल्प से ही चारों तरफ कवर कर लेंगे। फिर हम स्मूथनर की मदद से चारों तरफ से स्मूथ कर लेंगे। स्मूथनर से एक अच्छी सी फिनिशिंग और अच्छी सी शाइनिंग आ जाती है केक में। छोटे छोटे जो भी पॉकेट दिख रहे हैं मैंने उनको फिर से फिल कर लिया है ताकि अपनी केक की फिनिशिंग अच्छी आनी चाहिए और आपके कस्टमर्स को पसंद आनी चाहिए। फिर उसके ऊपर मैंने वापस से स्पैचुला से थोड़ी सी क्रीम लेके ऊपर से भी उसको अच्छे से स्मूथ करके अच्छे से फिनिशिंग दे दी है ताकि ये ऊपर से भी इवनली सुंदर लगे। फिर फाइनल फिनिशिंग कर दी है मैंने केक की और देखिए आप कैसा लग रहा है। उसके बाद मैंने केक बोर्ड को क्लीन कर लिया है। क्लीनिंग बहुत ज़रूरी है, आप हाथों हाथ क्लीन करते जाएँगे तो आपका काम मैसी नहीं होगा और गंदा गंदा नहीं दिखेगा। फिर उसके बाद मैंने पाइपिंग बैग में टू कलर की व्हिपिंग क्रीम ली, एक तो पिंक और एक पर्पल। फिर मैंने एन वन नोज़ल में उसको अच्छे से चारों तरफ़ लगा लिया है, ऊपर नीचे करके। फिर मैंने ये छोटे छोटे फ्लावर्स बना दिए हैं उसी के मदद से हाथों को थोड़ा सा थोड़ा शेक करके। और देखिए फ्रेंड्स कितने सुंदर लग रहे हैं। आप आप आराम से करिएगा दोस्तों ये काम। और फिर मैंने उसके ऊपर छोटे छोटे स्प्रिंकल्स गार्निश कर दिए हैं। ये आपके ऊपर है कि आप कलर कॉम्बिनेशन क्या लेते हैं और क्या डालते हैं। थोड़ी बहुत डिज़ाइन आपके अकॉर्डिंग भी आप कर सकते हैं। फिर मैंने पर्ल्स वाले बीड्स लिए हैं, ये टोटली एडिबल हैं, इनको आप खा भी सकते हैं और इनका टेस्ट बहुत अच्छा होता है, बच्चों को बहुत पसंद आते हैं। तो मैंने उसके ऊपर अच्छे से लगा दिए हैं। देखिए कितना सुंदर लग रहा है ये लगाने के बाद।
देखिए फ्रेंड्स, कितना सुंदर लग रहा है। फाइनल फिनिशिंग सब करने के बाद आप ज़रूर कमेंट करके बताइए आपको कैसा लगा। Thank you friends.